Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. सबसे पहले तो थैंक्स आपको जो आपने हमारे Bioinformatics वाले कोर्स को इतना अच्छा रिस्पांस दिया। बहुत सारे लोग उसमें ऑलरेडी जुड़ चुके हैं और, और भी लोग उसमें जुड़ रहे हैं लगातार। आपसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको Bioinformatics में इंटरेस्ट है और Bioinformatics में आगे अपना करियर बनाना चाहते हैं तो उस कोर्स को ज़रूर ज्वाइन करिए। मेरे वीडियोस में नीचे उस, इस, इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन नीचे उस कोर्स का दिया हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी चीज़, thanks again for GAT B course, जो क्रैश कोर्स चल रहा है उसमें ज्वाइन करने के लिए कई सारे लोगों ने ऑलरेडी ज्वाइन कर रखा है और लगातार लोग उसमें बढ़ रहे हैं, उसके लिए भी थैंक यू सो मच। हमारे साथ जुड़े रहिए और बहुत सारी चीज़ें आपको नई नई एग्ज़ाम्स के बारे में, अलग-अलग एग्ज़ाम्स के बारे में और गैट बी के बारे में जानकारी मिलती रहेगी टेलीग्राम ग्रुप पे भी, और हमसे डायरेक्ट भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। आज का टॉपिक अगेन, अ, RDT का एक टॉपिक है जिसका नाम है Alkaline phosphatase एंजाइम। बहुत ज़्यादा यूज़ होता है RDT में जब काम होता है, तो क्या इसका यूज़ है, किस तरीके से, अ, इसको यूज़ किया जाता है, उसके बारे में बात करेंगे। इसके क्या-क्या सेलिएंट फीचर्स हैं उनको भी देखेंगे। तो सबसे पहले Alkaline phosphatase एंजाइम क्यों कहते हैं इसको, आपको मैंने पहले ही बताया है कि बायोलॉजी में बहुत सारी चीज़ों का अगर आप नाम तोड़ दें तो ही आपको पता चल जाएगा कि उसका मतलब क्या है। तो यहाँ पर भी अगर हम देखें तो Alkaline phosphatase, ठीक है, तो फॉस्फेटेज आपको पता है कि किसी भी चीज़ के आगे अगर बायोलॉजी में एज लगा हुआ है तो आप कह सकते हैं कि ये क्या है, ये एक एंजाइम है। ठीक है जी, ये एक एंजाइम है। तो इतनी बात तो समझ में आ गई कि ये फॉस्फेटेज है तो ये एंजाइम है। और जिस चीज़ जो एज के पहले जो चीज़ लगी होती है, जैसे यहाँ पे फॉस्फेट लगा हुआ है तो फॉस्फेटेज है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि फॉस्फेट का रिमूवल करेगा। मतलब क्या हो गया, फॉस्फेट का रिमूवल यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब दूसरी चीज़ फिर ये यहाँ पे दिमाग में आता है कि ये फिर एल्कलाइन क्यों लगा हुआ है। तो एल्कलाइन का मतलब ये हो गया कि ये एंजाइम जो है वो एल्कलाइन पीएच पे काम अच्छा करता है। ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव कहाँ पे होता है ये, एल्कलाइन पीएच पे। आपको पता है एल्कलाइन पीएच का मतलब क्या हो गया, जो सात से ज़्यादा है, सात से ज़्यादा पीएच अगर है तो H प्लस आयन का कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, H प्लस आयन का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या हो जाएगा, घट जाएगा। पीएच ज़्यादा तो H प्लस आयन का कंसंट्रेशन क्या होगा, कम हो जाएगा। तो इसी वजह से इसका नाम Alkaline phosphatase एंजाइम पड़ा हुआ है। ठीक, ये ज़्यादातर टिश्यूज़ में आपके लिवर के अंदर भी पाया जाता है, किडनी के अंदर भी पाया जाता है, ज़्यादातर टिश्यूज़ के अंदर ये Alkaline phosphatase एंजाइम प्रेजेंट रहता है। तो इसके बारे में और डिटेल्स देखते हैं। काम इसका क्या है, इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, removal of five prime phosphate groups from DNA oblique RNA. मतलब क्या हो गया, आपको ऑलरेडी पता है कि क्या होता है, कोई भी डीएनए या आरएनए का स्ट्रैंड है तो उसके दो टर्मिनल होते हैं। एक तो टर्मिनल होता है फाइव प्राइम टर्मिनल और दूसरा टर्मिनल होता है थ्री प्राइम टर्मिनल। अभी हम डायग्राम से भी देख करके बताएंगे। फाइव प्राइम टर्मिनल पे क्या होता है, फॉस्फेट ग्रुप पाया जाता है, और थ्री प्राइम टर्मिनल पे क्या होता है, OH ग्रुप पाया जाता है। ये अभी तक आपको ज़रूर पता होगा। तो इसका काम क्या है, इस एंजाइम का क्या काम है, याद रखेंगे। फाइव प्राइम फॉस्फेट ग्रुप यानी कि फाइव प्राइम एंड पे जो फॉस्फेट ग्रुप पाया जा रहा है उसको रिमूव कर देंगे। कहाँ से रिमूव करेंगे, डीएनए या आरएनए से। इस, अ, कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा, ये डीएनए और आरएनए दोनों पे ही फंक्शनल रहता है। उसके फाइव प्राइम एंड से फॉस्फेट को रिमूव कर देगा, ठीक है। Also removes phosphates from nucleotides. कहने का मतलब क्या है कि बड़ा कोई स्ट्रैंड डीएनए का या आरएनए का स्ट्रैंड ही होना ज़रूरी नहीं है। अगर आपके पास एक एटीपी है, अगर आपके पास एक जीटीपी है, अगर आपके पास एक सीटीपी है या टीटीपी है, तो उस पर से भी फॉस्फेट का रिमूवल ये कर सकता है। इतनी बात याद रखिएगा। तो न्यूक्लियोटाइड्स से भी रिमूवल पॉसिबल है, और दूसरी चीज़ क्या है, पूरे पूरे डीएनए या आरएनए के स्ट्रैंड से भी आपका रिमूवल फॉस्फेट का पॉसिबल है यहाँ से, ठीक। नेक्स्ट क्या है, किस तरीके से रिमूवल होता है वो देखते हैं। फाइव फॉस्फो डीएनए और आरएनए, मतलब यहाँ पे क्या है, फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट ग्रुप लगा हुआ है डीएनए के या आरएनए के। होता क्या है, वाटर ऐड होता है, वाटर इसमें जुड़ता है और ये क्या हो जाता है, डी फॉस्फो हो जाता है, यानी कि फॉस्फेट ग्रुप यहाँ से रिमूव हो जाता है। पीआई देखिए मैंने अलग कर दिया और यहाँ पे मैंने डी फॉस्फो लिख दिया। डी फॉस्फो मतलब क्या हो गया, डी फॉस्फो मतलब डीएनए यहाँ से हट गया है। किसी भी चीज़ के आगे अगर डी लगा दिया या ए लगा दिया मतलब क्या हो गया, वो रिमूव हो गया है, हट चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, बात आती है, जैसे मैंने अभी बताया भी था कि आप इसको Alkaline phosphatase क्यों कहते हो। एल्कलाइन इसलिए क्योंकि ये most active at alkaline pH है, इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। नेक्स्ट क्या है, ये एक्टिविटी शो बहुत चीज़ों पे करता है, जैसे कि फाइव प्राइम ओवरहैंग्स। ओवरहैंग का मतलब आप समझते होंगे, ओवरहैंग का मतलब ये हो गया अगर ये थ्री प्राइम एंड है, ये फाइव प्राइम एंड है, और ये अगेन ये फाइव प्राइम एंड है, ये थ्री प्राइम एंड है। तो इसमें ये देखिए ये क्या है, ये निकला हुआ जो स्ट्रक्चर है, हैंगिंग जो स्ट्रक्चर है, इसको क्या कहेंगे, क्योंकि ये फाइव प्राइम एंड पे हैंगिंग स्ट्रक्चर है, इसीलिए आप इसको फाइव प्राइम ओवरहैंग बोलते हो, ठीक है। तो ये फाइव प्राइम ओवरहैंग पे काम कर सकता है, या रिसेस्ड फाइव प्राइम एंड पे भी काम कर सकता है। रिसेस्ड फाइव प्राइम एंड का मतलब क्या हो गया, अगर मैं मान लीजिए मैं इसको हटा करके इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, ये यहाँ तक कर देता हूँ, तो ये क्या है, ये फाइव प्राइम एंड रिसेस्ड है, छोटा है, इससे छोटा हो गया। देखिए इस पे भी काम कर सकता है, ओवरहैंग पे भी काम कर सकता है, रिसेस्ड एंड पे भी काम कर सकता है। दूसरा चीज़ as well as blunt ends पे भी काम कर सकता है। ब्लंट का मतलब क्या हो गया, ये और ये दोनों सेम है, यहाँ three prime to five prime और ये five prime to three prime, मतलब दोनों एंड्स जो हैं वो बराबर हैं, कोई बढ़ा हुआ या कोई छोटा नहीं है।
तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा कि ओवरहैंग पे करता है कि ब्लंट पे करता है कि रिसेस्ड पे करता है, इस पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि किस, अ, मेटल आयन के प्रेजेंस में आपका Alkaline phosphatase फंक्शनल होता है, तो ध्यान रखेंगे जेड एन टू प्लस। और आपको पता है कि जब भी कोई, अ, जैसे प्रोस्थेटिक ग्रुप वगैरह हुआ जो कि आयन, अ, जो आपका इनऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक मेटल, अ, आयन है, जो अगर एंजाइम के साथ मिल करके, एपो एंजाइम के साथ मिल करके अगर आपका होलो एंजाइम बना रहा है तो उसको क्या बोलते हैं, मेटेलो एंजाइम बोलते हैं, मेटेलो एंजाइम। तो Z N two plus metallo enzyme इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि Z N plus two plus की प्रेजेंस के बिना ये एंजाइम काम नहीं करता, ठीक। तो इतना याद रखेंगे। आइए अब बात करते हैं फॉस्फेट मोनोएस्टर हाइड्रोलिसिस। यहाँ पे क्या हो रहा है आपको पता है क्या है कि फॉस्फेट मोनोएस्टर हाइड्रोलिसिस, आपको पता है क्या होता है कि जो फॉस्फेट ग्रुप जो जुड़ा रहता है वो किस किस बॉन्ड से जुड़ा रहता है, एस्टर बॉन्ड से जुड़ा रहता है। तो इसलिए मोनोएस्टर हाइड्रोलिसिस क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हमने देखा यहाँ पे कि वाटर की प्रेजेंस में यहाँ पे जो बॉन्ड है वो टूट टूट रहा है, जो फॉस्फेट के साथ जो बॉन्ड लगा हुआ है वो टूट रहा है, किसकी प्रेजेंस में, वाटर की प्रेजेंस में, इसीलिए मोनोएस्टर हाइड्रोलिसिस इसको बोल रहे हैं, ठीक है। अब इसमें इंटरमीडिएट जो फॉर्म होता है वो फॉस्फोराइलेटेड सीरीन इंटरमीडिएट होता है। एक्चुअली हो क्या रहा है, Alkaline phosphatase का जो एक्टिव साइट है वहां पे एक सीरीन अमाइनो एसिड पाया जाता है। अब आपको पता है कि ये फॉस्फेट यहाँ से रिमूव करना है, अगर कहीं से या डीएनए से या आरएनए से आपको फॉस्फेट को रिमूव करना है तो बहुत ट्रांजिएंट फेज के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वो फॉस्फेट जो है वो एंजाइम के ऊपर आएगा। डीएनए या आरएनए से हट करके फॉस्फेट कहाँ आएगा, एंजाइम के ऊपर आएगा। तो इसी को लिखा गया है फॉस्फोराइलेटेड सीरीन इंटरमीडिएट, क्योंकि इसकी एक्टिव साइट पे सीरीन पाया जाता है, इसीलिए ये सीरीन इंटरमीडिएट बना लेता है। बहुत ट्रांजिएंट फेज के लिए होता है इंटरमीडिएट, इसीलिए यहाँ पर लिखा भी है मैंने। चलिए अब इसका जो फंक्शनिंग है वो देख लेते हैं एक डायग्राम के माध्यम से। यहाँ पे मैंने क्या लिए हैं, ये ब्लंट एंड्स लिए हुए हैं। फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट होता है, आपको पता है। नेक्स्ट इधर वाले दूसरे वाले स्ट्रैंड पे भी फाइव प्राइम एंड पे फॉस्फेट मैंने लगा रखा है, दोनों एंड से फॉस्फेट है। जैसे ही आपने Alkaline phosphatase के साथ इसको इंटरैक्ट करवाया, ये क्या होगा, फॉस्फेट यहाँ से हट जाएगा और यहाँ से भी हट जाएगा और बच क्या जाएगा, यहाँ पे OH बच जाएगा, ठीक। ये भी OH हो गया और ये भी OH हो गया। तो आप देख पा रहे हैं कि इन दोनों स्ट्रैंड्स पे एंड में क्या हो गया, OH हो गया और फॉस्फेट जो है वो निकल करके बाहर हो गया, ठीक। इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं इसके सोर्सेस पे, कहाँ कहाँ से ये पाया जाता है, कहाँ कहाँ से ये निकाला जा सकता है। तो बैक्टीरिया से Alkaline phosphatase निकाला जाता है। बैक्टीरिया आपको पता है इसका सबसे ज़्यादा अच्छा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल क्या हो गया, ई कोलाई। ई कोलाई से आपका, अ, Alkaline phosphatase निकाला जाता है और ये इसकी एक ख़ास प्रॉपर्टी है ई कोलाई से ऑब्टेन किए हुए Alkaline phosphatase की कि ये रेजिस्टेंट होता है हीट और डिटर्जेंट्स के लिए। दूसरा है काफ इंटेस्टाइन phosphatase, ये काफ इंटेस्टाइनल म्यूकोसा से आइसोलेट होता है, काम लगभग लगभग सेम ही है। Arctic shrimp alkaline phosphatase Padelus, Padelus और बोरियलिस, पेडेलस बोरियलिस इसका नाम है आर्कटिक श्रिम्प का, वहाँ से आइसोलेट होता है। अब इसके एप्लीकेशंस के ऊपर बात कर लेते हैं। ये एप्लीकेशंस इंपॉर्टेंट हैं, सोर्सेज उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एप्लीकेशंस के बारे में बात करना हमें ज़रूरी है। Prevention of self ligation of vector. अब ध्यान रखिए कि जब भी हम लोग वेक्टर की बात करते हैं, ये वेक्टर है आपका, अगर सपोज करिए ये वेक्टर है, क्या करना है, अगर मान लीजिए इसको आपने रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के साथ यहाँ पे काटा तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। या मैं इसको थोड़ा सा और ऊपर बना लेता हूँ। अगर मैं कह रहा हूँ कि ये वेक्टर है और इसको, इस वेक्टर को आपने यहाँ से कट कर दिया, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से कट कर दिया, तो ये क्या है, हम ये एक्चुअली दो स्ट्रैंड्स होंगे, मैं इसको एक स्ट्रैंड के माध्यम से बस समझाने के लिए आपको बना रहा हूँ, ये होगा दो स्ट्रैंड। अब सपोज करिए यहाँ पे क्या है, ये एक एंड इसका P होगा और एक एंड क्या होगा, OH, फाइव प्राइम फॉस्फेट और थ्री प्राइम OH होगा, ठीक है। अब अगर जैसे ही आपने इनको ऐसे ही छोड़ दिया, मान लीजिए इनको अनअटेंडेंट छोड़ दिया, तो ये क्या होगा, फिर से ये वापस क्या होंगे, बॉन्ड बना लेंगे अपना, फॉस्फेट और थ्री प्राइम OH वापस आकर के बॉन्ड बना लेंगे और ये जो वेक्टर होगा वो सेल्फ लाइगेट कर जाएगा। इसीलिए इस प्रोसेस को रोकने के लिए, सेल्फ लाइगेशन के प्रोसेस को रोकने के लिए आप क्या करते हो, यहाँ से जो हम लोगों ने यहाँ से ये इस तरीके का ये फाइव प्राइम फॉस्फेट हुआ था और ये थ्री प्राइम ओ एच हुआ था, यहाँ से क्या करेंगे, ये फाइव प्राइम फॉस्फेट को हटा देंगे, यहाँ पे भी क्या बच जाएगा, फाइव प्राइम ओ एच बच जाएगा। अब ये क्या होगा, ओ एच और ओ एच साथ में बॉन्ड नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो दूसरी चीज़ क्या है, ये सेम वे में, सेम चीज़ जो होगा वो दूसरे एंड पे भी होगा। अगर आप देखें यहाँ पे तो ये फाइव प्राइम एंड है, यहाँ पे ओ, यहाँ पे फॉस्फेट है और ये थ्री प्राइम एंड है, यहाँ पे ओ एच है। तो ये दोनों ही एंड पे क्या है, आप इस तरीके से सेम वे में जहाँ जो हमने यहाँ पे लगाया है सेम तरीके से दोनों एंड्स पे ओ एच आप लगा देंगे। किस तरीके से, Alkaline phosphate की मदद से क्या होगा कि फॉस्फेट रिमूव होगा, ओ एच आकर के वहाँ पे ओ एच लग जाएगा। तो ये Alkaline phosphatase सेल्फ लाइगेशन को रोक देगा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, removal of five prime phosphate groups before end labelling. तो आपको पता है आर डी ए जो आपका जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स हैं, जब आप एंड लेबलिंग कर रहे होते हैं या किसी चीज़ की जब आप लेबलिंग कर रहे होते हैं, आपको पता है कि ये जो भी RDT का जो प्रोसेस है उसमें क्या होता है कि आपको लेबलिंग करनी ज़रूरत पड़ती है। लेबलिंग क्यों? ताकि आप अपने स्ट्रैंड को पहचान सकें या जिस स्ट्रैंड पे आप काम कर रहे हैं उसको आप लेबल इसलिए करने की ज़रूरत पड़ती है ताकि आप उसको रिकॉग्नाइज़ कर सकें, वरना आप कैसे रिकॉग्नाइज़ करोगे बाकी सारे सीक्वेंसेस या बाकी सारे स्ट्रैंड से अपने स्ट्रैंड को किस तरीके से पहचानोगे। तो उसी की वजह से, उसी को करने के लिए आपको एंड लेबलिंग की प्रक्रिया करनी पड़ती है। एंड लेबलिंग मैं बता भी चुका हूँ, एक बार फिर बता दूंगा। एंड लेबलिंग में क्या होता है कि आप उसके एंड्स को, अपने स्ट्रैंड के एंड्स को लेबल कर देते हो जिससे आप उसको पहचान सको। किस तरीके से लेबलिंग कर सकते हो कि आप कोई ऐसा फॉस्फेट लगा सकते हो या रेडियो एक्टिव लेबलिंग कर सकते हो, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। तो एंड लेबलिंग करने की प्रक्रिया में जाने से पहले आप क्या करते हो, यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव करना ज़रूरी होता है। किस, तो इसी वजह से यहाँ पे जब अगर आपको फॉस्फेट ग्रुप रिमूव करना होगा तो आप किस पे जाओगे, phosphatase पे जाओगे। कौन सा phosphatase? Alkaline phosphatase पे जाओगे। तो ये जो एंड पे आपके फॉस्फेट ग्रुप है फाइव प्राइम, अगर आपको फाइव प्राइम एंड लेबलिंग करनी है तो पहले आपको फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव करना पड़ेगा, तभी आप उसकी एंड लेबलिंग कर सकते हो। इसीलिए ये एप्लीकेशन इसका ये भी है, एंड लेबलिंग करते समय भी यूज़ होता है और दूसरा आपका सेल्फ लाइगेशन को रोकने के लिए भी इसका यूज़ होता है। तो ये था Alkaline phosphatase. अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा एक और एंजाइम है जिसको आप एसिड phosphatase एंजाइम भी बोलते हो। बस इसमें और उसमें ये अंतर है कि ये Alkaline पीएच पे यूज़ होता है, वो एसिडिक पीएच पे यूज़ होता है। ये कंफ्यूज मत करिएगा, दोनों में सिर्फ इतना अंतर है। तो ये था Alkaline phosphatase के बारे में एक ओवरव्यू। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ Telegram channel पे भी जुड़ सकते हैं और अलग-अलग एग्जाम्स की प्रिपरेशन करने के लिए हमारे साथ आप जुड़ सकते हैं। Thank you so much, have a great day.